जय हिंद दोस्तों, डिफेंस वर्ल्ड में आपका स्वागत है। तो दोस्तों यहां पर पिछले हफ्ते ये खबर निकल कर आई थी कि अमेरिका अपने सारे कानून बदल चुका है और अब अमेरिका का एफ थर्टी फाइव लड़ाकू विमान भारत में आ रहा है। जी हां दोस्तों, ये लड़ाकू विमान भारत के अंदर आ रहा है और ये एरो इंडिया शो में भाग लेगा, जो कि बेंगलुरु के अंदर भारत का एरो इंडिया शो होने वाला है, जो कि सत्रह फरवरी से तेईस फरवरी तक चलेगा। और दोस्तों यहाँ पर पहली बार हो रहा है कि अमेरिका का F thirty five aero India में भारत के अंदर हिस्सा लेगा। और दोस्तों इसके पीछे जो अमेरिका का उद्देश्य है वो यही है कि एम आर एफ टेंडर के अंदर वह अपनी पकड़ बना सके और अमेरिका भारत को अपने एफ थर्टी फाइव लड़ाकू या फिर एफ फिफ्टीन ई एक्स को सेल कर सके। लेकिन दोस्तों अब फ्रांस की तरफ से बड़ा बयान निकल कर आ रहा है और फ्रांस यहां पर भारत के लिए अब वो करने जा रहा है जो कि भारत ने अभी तक सोचा भी नहीं था। ऐसे में दोस्तों यहाँ पर सबसे बड़ा झटका अमेरिका को लगने वाला है। तो दोस्तों क्या है पूरी खबर आपको विस्तार से बताएंगे, आप वीडियो में एंड तक बने रहिए। साथ ही अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि सबसे पहले हमारी वीडियो आप तक पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों सीधे चलते हैं वीडियो पर। तो दोस्तों फाइनली यहां पर देखा जाए तो फ्रांस ने अब ये कह दिया है कि भारत के अंदर जो एरो इंडिया शो होने वाला है उसके अंदर हमारा राफेल एम यहां पर हिस्सा लेगा। जी हां दोस्तों, अब बड़ी खबर निकल कर आ रही है फ्रांस की तरफ से और आज डेसल्ट एविएशन की तरफ से ये ऐलान किया गया है कि एरो इंडिया के अंदर हम अपने राफेल मरीन को भेजेंगे और ये जो राफेल मरीन है वो भारत के नौसेना के लिए छब्बीस लड़ाकू विमानों की जो टेंडर है उसमें आ चुका है और अमेरिका के एफ ए सुपर हॉर्नेट अठारह को तगड़ा प्रतिद्वंदी है। और इस तरह से दोस्तों यहाँ पर एरो इंडिया दो हज़ार तेईस के अंदर अमेरिका के एफ थर्टी फाइव और सुपर हॉर्नेट के अलावा फ्रांस का राफेल मरीन तगड़ा कंपटीशन दे सकता है। और साथ ही दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पर फ्रांस की तरफ से एफ थ्री are standard वाला जो राफेल है वो भारत को भेजा जाएगा। हालांकि दोस्तों इस तरह का कंपटीशन जो भारत के अंदर फ्रांस और अमेरिका का देखने को मिलेगा उससे यहाँ पर सीधे फायदा भारत को होगा, क्योंकि दोस्तों एक तरह से देखा जाए तो दो से तीन ऑप्शन भारत के लिए खुल चुके हैं और भारत इनमें से किसी एक को चुनकर अपनी नेवी को देने वाला है। साथ ही दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि जितना ज़्यादा कंपटीशन होगा उसका सीधा फायदा भारत को मिलने वाला है। साथ ही भारत यहाँ पर टेक्नोलॉजी ट्रांसफर उसके साथ ही I P rights लेने की जिद पर अड़ा हुआ है और ऐसे में अगर भारत को I P right नहीं भी मिल पाते हैं तो भारत को यहाँ पर टेक्नोलॉजी ट्रांसफर तो जरूर ही मिल जाएगा। ऐसे में दोस्तों देखा जाए तो आने वाले समय में यानी कि जब हमारे यहाँ पर इमैनुअल मैक्रोन यानी कि फ्रांस के राष्ट्रपति अगले ही महीने विजिट करने वाले हैं और जब वो आएंगे तो यहाँ पर माना जा रहा है कि राफेल एम की जो डील है वो कंफर्म हो जाएगी। ऐसे में दोस्तों आपका क्या व्यू है, आप अपना व्यू हमें कमेंट पर लिखकर बता सकते हैं। साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।